सभी यूट्यूब देखने वालों से मेरा प्यार भरा नमस्कार। सत्य ही है सच की जीत चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आपको कमर दर्द के बारे में सरल छोटे छोटे घरेलू नुस्खे बताएंगे और हमें कमर दर्द किस कारण से होता है उसके बारे में भी आपको जानकारी देंगे। कमर दर्द गलत खान पान की वजह से, गलत उठने बैठने का तरीका, ज़्यादा वज़न उठाने या ज़्यादा देर तक एक ही जगह बैठकर या झुककर काम करने की वजह से हमारे शरीर की मांसपेशियों में खिंचाव आने के कारण हमें कमर दर्द होने लगता है। क्योंकि हमारी आरामदायक जीवन शैली के कारण और कम घूमने फिरने के कारण भी हमें कमर दर्द होता है। तो हमें कसरत, व्यायाम या प्राणायाम ज़रूर करना चाहिए, इससे भी हमें बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलता है। अब आपको नुस्खे बताते हैं। आक की जड़ के पास की मिट्टी को कढ़ाई में गर्म करके कपड़े की पोटली में डालकर कमर दर्द वाले हिस्से पर सेक करने से कमर दर्द में तुरंत फ़ायदा मिलता है। यह उपाय आराम मिलने पर कई दिनों तक इसका प्रयोग कर सकते हैं। दूसरा उपाय आपको बताते हैं जो बिल्कुल ही आसान और बिना पैसे का है, आप घर पे इसका प्रयोग कर सकते हैं। एक मोटा कपड़ा या रुई का कॉटन लेकर आप उसको तवे पर गरम करें और कमर दर्द वाले हिस्से पर उसका गरम गरम सेक करें। इससे आपको कमर दर्द में तुरंत फ़ायदा मिल जाएगा। और यही उपाय आप चाहे घुटने में दर्द हो या सर दुखे तो यह उपाय आप करने से आपको तुरंत लाभ मिलेगा। कमर दर्द में मेथी दाने का पाउडर बनाकर एक चम्मच पाउडर कई दिन लेने से कमर के दर्द में आराम मिलता है। कमर के दर्द में लहसुन का रस एक चम्मच में नींबू का रस एक चम्मच मिलाकर कई दिन सुबह शाम लेने से कमर के दर्द में फ़ायदा मिलता है। शरीर में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाने से हमें कमर दर्द व घुटनों का दर्द होने लगता है, इसलिए कैल्शियम युक्त पदार्थों का सेवन अधिक मात्रा में करना चाहिए। कैल्शियम की पूर्ति के लिए चूना सबसे रामबाण काम करता है, इसलिए चूने का प्रयोग करने से कैल्शियम की शरीर में पूर्ति हो जाएगी।
दिन में एक बार एक गेहूं के दाने के जितना चूना पानी में मिलाकर पीने से कमर दर्द में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा मिलता है और इससे कैल्शियम की कमी भी हमारे शरीर में पूर्ति हो जाती है। विशेष ध्यान ये रखना है कि जिनको पेट में पथरी की समस्या हो, उनको चूने का सेवन नहीं करना चाहिए। चूना हमारे शरीर की हड्डियों को मजबूत बनाता है। चूने की अधिक मात्रा को सेवन नहीं करना है। एक दिन में केवल एक गेहूं के दाने जितना चूना ही पानी में मिलाकर या दाल में मिलाकर सेवन कर सकते हैं। 20 से 30 दिन तक ही सेवन करना है। फ़ायदा मिलने पर कुछ ही दिन और अपनी आवश्यकता अनुसार इसका प्रयोग कर सकते हैं। अजवाइन को तवे के ऊपर मंद मंद आंच पर सेक कर ठंडा होने पर धीरे धीरे चबाते हुए निगलना है। हल्का गर्म गुनगुने पानी के साथ इसको आप कई दिनों तक सेवन कर सकते हैं। सरसों के तेल में पाँच लहसुन की कलियां डालकर आधा चम्मच अजवाइन डालकर तेल को गर्म करना है। जब लहसुन की कलियां काली होने लगे तब इस तेल को छानकर ठंडा होने पर कमर में हल्के हाथों से मालिश करने से कमर दर्द में फ़ायदा मिलता है। एक लीटर पानी को गर्म करें, इसमें फिटकड़ी पिसी हुई 25 ग्राम, सेंधा नमक 20 ग्राम डालकर इस पानी से कमर व घुटने या शरीर में कहीं भी दर्द हो, उस दर्द वाले भाग पर कपड़े को इस पानी में डुबोकर सेक करना है। इस सेक को करने से आपको कमर दर्द या घुटनों के दर्द में तुरंत फ़ायदा मिलेगा। दूध में दो ग्राम हल्दी को सर्दी के दिनों में सेवन करने से कमर दर्द में बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा होता है। यह प्रयोग घुटने के दर्द व जोड़ों के दर्द में फ़ायदा करता है। दो ग्राम सौंठ का चूर्ण सर्दी के दिनों में सुबह शाम दूध में मिलाकर पीने से कमर दर्द और घुटनों के दर्द में आराम मिलता है। पाँच से सात पत्ती केसर को दूध में मिलाकर पीने से कमर दर्द में आराम मिलता है। सहजन की फली की सब्जी खाने से कमर दर्द में बहुत ही ज़्यादा लाभ मिलता है। एक चम्मच अदरक के रस में आधा चम्मच घी मिलाकर पीने से कमर दर्द, घुटने का दर्द, जोड़ों का दर्द या शरीर में कहीं भी दर्द हो, इससे आपको बहुत ही ज़बरदस्त फ़ायदा मिलेगा। हल्दी, सौंठ, मेथी दाना तीनों को बराबर मिलाकर पाउडर बनाना है। इस पाउडर को बनाकर एक चम्मच पाउडर सुबह शाम हल्के गर्म पानी से खाली पेट लेना है। इससे आपका कमर दर्द, घुटनों का दर्द में बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलेगा। आज आपको घुटने के दर्द के बारे में कई छोटे छोटे नुस्खे बताए हैं। आपको जो भी नुस्खा सरल लगे वही नुस्खा आप प्रयोग कर सकते हैं। कमर दर्द के बारे में पहले भी मेरा वीडियो बनाया हुआ है, उससे भी आप कोई नुस्खा प्रयोग कर सकते हैं। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें, इसी आशा के साथ आपने अपना कीमती समय देकर मेरी वीडियो रिकॉर्डिंग सुनने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।